hello दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, अभी मैंने कुछ टाइम पहले एक amplifier का video बनाया था जिसमें मैंने आपको 6283 नंबर की आईसी का amplifier आपको बनाकर दिखाया था। दोस्तों, उसमें आपके बहुत सारे कमेंट आए थे कि सर इस amplifier में हम Bluetooth card को कैसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों, आज आप देख सकते हैं मेरे पास में ये पेनॉन कंपनी का Bluetooth card है और दोस्तों इस कार्ड को आप अपने किसी भी amplifier या फिर अपने किसी भी home theater में आप बड़े ही आराम से लगा सकते हैं, चाहे आपका home theater डीसी वोल्ट का हो या ना हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। दोस्तों, मैं जो आपको तरीका बताऊंगा उससे आप एक पावर आईसी लगाकर आप किसी भी वोल्ट से अपने जो है amplifier में Bluetooth card को चला सकते हैं बड़ी ही आसानी से। तो दोस्तों, video पर आप बने रहें, इस video में आपको कंप्लीट नॉलेज मिलने वाली है।
दोस्तों, ये वो amplifier है जो अब से कुछ दिन पहले हमने बनाया था। अगर आप इस video को देखना चाहते हैं कि इस amplifier को हमने कैसे बनाया था तो इस video का link आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक 12 वोल्ट के ट्रांसफार्मर का यूज किया है, 6283 नंबर की आईसी का मैंने सर्किट बोर्ड लगाया है। यहाँ पर मैंने तीन वॉल्यूम का यूज किया है जिसमें बेस ट्रेबल्स का भी यूज किया है। यहाँ आप देख सकते हैं ऑडियो इनपुट के लिए मैंने एक एवी सॉकेट का यूज किया है, ऑक्स लीड से इसको हम बजा सकते हैं। अब दोस्तों, हम इसमें लगाने वाले हैं इस टाइप का Bluetooth card. दोस्तों, इस कार्ड को आप किसी भी amplifier या फिर home theater में लगा सकते हैं। चलिए मैं आपको निकाल कर दिखा देता हूं कि इसके अंदर हमें क्या-क्या मिलता है। दोस्तों दोस्तों देखिए, मैंने इसको ओपन कर लिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें कई सारी चीजें मिलती हैं, जैसे कि एक हमें यूएसबी कार्ड मिलता है। आप देख सकते हैं Bluetooth card है, इसमें वन सॉकेट दिया हुआ है यूएसबी का और साथ में टीएफ कार्ड के लिए भी सॉकेट दिया है। अभी दोस्तों यहाँ पर हमें एक रिमोट मिलता है जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का रिमोट होता है और यहाँ एक सॉकेट हमें मिलता है इसका पावर वाला। अब दोस्तों सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर इस सॉकेट को लगा लेता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। ठीक है, ये बिल्कुल आसान है, आप भी इसको इसी तरह से लगा सकते हैं। दोस्तों सॉकेट को लगाने के बाद में आप इसमें पावर का सॉकेट भी लगा लें, ये वाला। ठीक है, ये दोनों सॉकेट कार्ड के साथ ही मिल जाते हैं। दोस्तों अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो मैं इस समय उत्तर प्रदेश के रामपुर जिले में रहता हूं और दोस्तों यहां पर इस कार्ड का जो प्राइस है वो मात्र है एक सौ पचास रुपए। आपके यहाँ पर इसका रेट थोड़ा बहुत कम या ज्यादा भी हो सकता है। इसके कनेक्शन बता देता हूं। देखिए दोस्तों, ये जो हमारी पावर की वायर है, तो जो इस साइड वाली वायर है ये हमारी माइनस की नेगेटिव वोल्ट की वायर है और इधर की जो वायर है ये हमारे 5 वोल्ट डीसी वोल्ट की वायर है। ठीक है, इस जैक में पहली वायर जो है वो हमारी हो जाती है लेफ्ट की, इसके बाद आती है हमारी ग्राउंड की वायर, इसके बाद आती है हमारी राइट की वायर और ये लास्ट में है हमारी एफएम की वायर। अब दोस्तों अगर आप इसको कार्ड को लगाएंगे तो आप देख सकते हैं इस amplifier में यहाँ पर आपको 5 वोल्ट की सप्लाई कहीं भी नहीं मिलेगी। अगर दोस्तों आपके amplifier में या फिर आपके home theater में अगर पहले से ये कार्ड लगा हुआ नहीं है या यूएसबी का कोई भी कार्ड नहीं है तो उसमें आपको 5 वोल्ट की सप्लाई नहीं मिलेगी। तो दोस्तों हम 5 वोल्ट की सप्लाई को बना सकते हैं बड़ी ही आराम से एक आईसी का यूज करके। दोस्तों आप देख सकते हैं ये वो 7805 आईसी है और दोस्तों इस आईसी को हम 12 वोल्ट से लगाते हैं तो ये हमें 5 वोल्ट की आउटपुट देती है। तो ये पहली पिन जो है इसकी, ये 12 वोल्ट इनके लिए है, यहाँ पर हम 12 वोल्ट को देते हैं। दूसरी पिन हमारी है माइनस वोल्ट की, यानी कि नेगेटिव वोल्ट की, और तीसरी पिन हमारी आउट वोल्ट की है, इस पर हमें 5 वोल्ट की आउटपुट मिलती है। तो दोस्तों पहले मैं इस आईसी को लगा लेता हूं और इसके कनेक्शन भी कर लेता हूं। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने आईसी को लगा दिया है और आप इस आईसी को ऐसे बिल्कुल भी ना लगाएं, आप यहाँ पर एक हीट सिंक लगाएं जिसकी वजह से आईसी बिल्कुल भी हीट ना हो। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर इनपुट वोल्ट की पिन पर मैंने वायर को लगाकर डायरेक्ट वहां पर लगाया है जहां पर हमारे amplifier में 12 वोल्ट आ रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारी प्लस की वायर जो है वो हो गई है कंप्लीट। अब दोस्तों हम एक वायर और लेंगे और उसको यहाँ पर माइनस के वोल्ट पर मैं लगाने वाला हूँ। ठीक है, जहां पर हमारे माइनस के वोल्ट आ रहे हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, यहाँ भी माइनस के वोल्ट हैं और इसके बाद माइनस वाली वायर को आपको यहाँ बीच वाली पिन पर लगा देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी वायरिंग जो है वो बिल्कुल कंप्लीट हो गई है। ठीक है, हमारी आईसी को 12 वोल्ट की इनपुट वोल्ट यहाँ पर मिल गए हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पर इस कार्ड को लगा लेते हैं और इसके बाद हम इसके कनेक्शन भी यहाँ पर कर देते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह से मैंने कार्ड को यहाँ पर रख लिया है, आप देख सकते हैं। अब दोस्तों हम इसकी पावर की जो वायर है ये वाली, उसके कनेक्शन करेंगे। दोस्तों पावर की वायर तो मैंने आपको बताया ही है, ये वाली वायर हमारी 5 वोल्ट की है, तो मैं यहाँ पर आईसी पर 5 वोल्ट वाली पिन पर इसको लगा देता हूँ। दोस्तों इसकी जो नेगेटिव वाली वायर है इसको हम यहाँ पर आईसी की बीच वाली पिन पर लगा देते हैं। ठीक है दोस्तों, अब हमारे कार्ड को 5 वोल्ट की जो पावर है वो मिल गई है। ठीक है, अब दोस्तों हम इसके कनेक्शन करते हैं ऑडियो के। आप देख सकते हैं दोस्तों ऑडियो में हमारी बीच वाली वायर जो है वो ग्राउंड की है। ठीक है, हम बीच वाली वायर को हटा देते हैं और जो हमारे पास ये दो वायर बच जाती हैं, आप चाहें तो एक भी वायर लगा सकते हैं और अगर आप चाहें तो दोनों वायर को मिलाकर भी लगा सकते हैं। ठीक है, अगर दोनों मिलाकर लगाएंगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर आप एक लगाते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं आती है, एक वायर से भी साउंड इसमें आ जाती है। क्योंकि दोस्तों ये जो वायर है ये एक एक चैनल के लिए वायर होती है। अब दोस्तों ये जो इसमें बीच वाली वायर है ये ग्राउंड की वायर होती है। दोस्तों अब आपको ये वायर कहाँ लगाना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों आपके पास amplifier हो या फिर home theater हो, दोनों में ही इस तरह का वॉल्यूम लगा हुआ होता है। दोस्तों वॉल्यूम की जो पहली वाली पिन है इस पर ही हमें ये ऑडियो की वायर लगाना होती है। अगर दोस्तों आपके amplifier में ये वाला वॉल्यूम नहीं है, सिंगल वाला, हो सकता है कि उसमें इस टाइप का डबल वाला वॉल्यूम हो, ठीक है। अगर डबल वाला वॉल्यूम होगा तब भी दोस्तों आपको क्या करना है कि इस जो इसकी पहली पिन होती है यहाँ पर इस साइड में, इन दोनों पिनों पर आपको वायर लगाना है। चाहे तो आप एक एक वायर लगा दें या फिर दोनों वायर को आपस में इस तरीके से ज्वाइंट करके भी आप इस तरीके से भी ज्वाइंट करके लगा सकते हैं, तब भी कोई दिक्कत नहीं आती है। आपके जो home theater या फिर amplifier है उसमें साउंड आ जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से ही हम क्या करते हैं, इसकी ऑडियो की वायर को यहाँ पर लगा लेते हैं बड़ी ही आसानी से, ठीक है। दोस्तों कुछ इस तरह से मैंने इसकी वायर को यहाँ पर वॉल्यूम पर लगा लिया। अब जो हमारे पास में ये ग्राउंड की वायर बच गई है दोस्तों, इस वायर को हम लगाएंगे आईसी के ग्राउंड पर, जो कि आईसी की माइनस वोल्ट की वायर है, ठीक है। यहाँ पर इस जगह पर बीच वाली पिन पर आईसी के हम इस वायर को लगा देते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने आप देख सकते हैं एक स्पीकर को सॉकेट में लगा दिया है और अब हम इसकी आवाज जो है उसको देखेंगे कि ये कैसा वर्क करता है, ठीक है। मैंने amplifier को पावर में लगा दिया है और पावर को ऑन कर दिया है। आप देख सकते हैं कार्ड में पावर आ गई है, ठीक है। अब दोस्तों हम मोबाइल को ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लेते हैं और ब्लूटूथ से कनेक्ट करने के लिए मैं मोड को चेंज कर देता हूं। यहाँ पर मैं ब्लूटूथ मोड इसमें ऑन कर लेता हूं कुछ इस तरह से, ठीक है। अभी दोस्तों यहाँ पर ब्लूटूथ मोड आ गया है, आप देख सकते हैं। देखिए दोस्तों हमारा डिवाइस कनेक्ट हो गया है। चलिए दोस्तों मैं एक सॉन्ग को प्ले करके देख लेता हूं इसमें, और आप देख सकते हैं सॉन्ग प्ले हो गया है। हम इसका आवाज जो है उसको भी यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आवाज जो है वो काफी अच्छा मुझे आ रहा है।
तो दोस्तों आपने देखा कि ये कितने अच्छे से वर्क कर रहा है, इसका आवाज़ भी काफ़ी ज़्यादा है। तो दोस्तों इस तरह से ही आप अपने किसी भी amplifier या फिर home theater में Bluetooth card को लगा सकते हैं। दोस्तों ये video आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। video पसंद आई तो video को लाइक शेयर भी ज़रूर कर दें। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नॉलेजेबल video के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे के निशान को भी ऑल पर दबा दें। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।